हेलो गाइस, तो कैसे हो? मैं लेके आ गया The Power Of Devil Emperors की न्यू एपिसोड नंबर थर्टीन को लेके। तो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, जाओलैंग और बाकी सब लोग टूर्नामेंट होने वाली सिटी में जाने के लिए निकल गया था और लिविया के कैरेज में जाके खाना खाने के बाद जाओलैंग बोला था कि नेक्स्ट में हम जब भी मिलेंगे तब एक साथ रात जरूर कटाएंगे। अब आगे तो गाइस, इस एपिसोड की शुरुआत होता है और हमें दिखाया जाता है जाओलैंग लिविया के कैरेज से निकल आता है और अपने मन में कहने लगता है, लिविया, मैं आपकी ऐसी काइंडनेस को कभी नहीं भूलूंगा। अगर आपको मेरी कभी भी ज़रूरत पड़े तो मैं आपकी हर वक्त मदद करने के लिए तैयार रहूँगा। और जाओलैंग लिविया को अब तक जो भी बात बताया, ये सब सुनने के बाद लिविया काफ़ी ज़्यादा शर्माने लगता है और वो कहती है, ये तो बहुत ही ज़्यादा एम्बैरेसिंग है, मेरे हार्ट ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा है, मैं आखिरकार उस लड़के को मेरे दिल के साथ कैसे खेलने दे सकती हूँ? मुझे थोड़ा सख्त लौंडिया बनना पड़ेगा, मैं उसे एक दिन ज़रूर अपना बना लूँगी। इसके थोड़ी देर बाद वो सभी लोग सिटी में आ जाता है और जाओलैंग उस जगह को देखकर कहता है, इस सिटी देखने में तो काफ़ी सुंदर है। अब मैं समझा क्यों इसको वेस्टर्न रीजन का लार्जेस्ट एकेडमी कहते हैं। तभी उसके नज़र किसी चीज़ पे पड़ती है और हमें दिखाया जाता है एक बंदा बाकी लोगों को रोकता हुआ कह रहा होता है, यहाँ पे सिर्फ टीचर एंड स्टूडेंट को ही अलाउ किया जाता है, बाकी कोई भी यहाँ पे नहीं जा सकता है। और वो सभी लोग कहता है, लेकिन ऐसा क्यों? और वो बंदा उन लोगों को बताता है, यंग मास्टर फोनिक्स इस टाइम पे अभी एकेडमी के अंदर है। सिटी के मेयर ने हमें ये ऑर्डर दिया है कि हम पब्लिक के सेफ्टी के लिए सबको बाहर रखें। और वो सभी बंदा उस गार्ड से कहता है, you nonsense, ये पब्लिक के सेफ्टी के लिए बिल्कुल नहीं है, इससे तो यंग मास्टर फोनिक्स का ही भला होगा। और ये देख के जाओलैंग अपने मन में कह रहा होता है, देखने से तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है। इसके बाद जाओलैंग एक चीज़ को निकालता है और हमें बताया जाता है ये चीज़ जाओलैंग को कियानसुन ने ही दिया था।
और उसने बताया था कि जब भी जाओलैंग को कुछ ज़रूरत पड़े वो तब इस चीज़ से सिग्नल भेज सकता है और कियानसुन वो जाओलैंग के पास जल्द से जल्द आ जाएंगे। और तभी जाओलैंग उस सिग्नल वाली चीज़ को अपने जेब में रख लेता है और एक क्यूट सा फेस बना के कहता है, पर अभी तो कोई भी दिक्कत नहीं हुआ है, इसलिए मैं थोड़ा घूम फिर लेता हूँ। इसके थोड़ी देर बाद जाओलैंग के कान में एक आवाज़ आता है, मेरे पास मत आना, मेरे पास मत आना, मेरे पास आओगे तो मैं चिल्लाऊंगी, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ जाओलैंग। और जाओलैंग हैरानी से कहता है, ये तो लिविया के आवाज़ है, लगता है लिविया किसी मुसीबत में है। और जाओलैंग वहाँ खड़ी हुई बाकी पार्टिसिपेंट से कहता है, क्या तुम लोगों ने लिविया के आवाज़ नहीं सुने? और तभी उनमें से एक पार्टिसिपेंट कहता है, शांत हो जाओ जाओलैंग, हम यंग मास्टर फोनिक्स को ऑफर नहीं कर सकते हैं, वो इस सिटी के मेयर के बेटे हैं। और उसके मुंह से ऐसे बातें सुनकर जाओलैंग काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम सब लोग बाहर में जाओ, मेरे रास्ते में आने की कोशिश मत करना। इसके बाद हमें लिविया को दिखाया जाता है जिसके साथ एक बंदा जोर ज़बरदस्ती कर रहा होता है और लिविया उसे कह रही होती है, मुझे जाने दो। और वो बंदा कहता है, चाहे तुम जितने भी चिल्ला लो, यहाँ पे तुमको बचाने के लिए कोई भी नहीं आने वाला है। और वो बंदा मैडम लिविया के शरीर को छूने लगता है और हमें जाओलैंग को दिखाया जाता है जो ये सब देख के जो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है। इसके बाद हमें एल्केमिस्ट किंग सिटी के मोस्ट पावरफुल क्लान्स के एल्डरों को दिखाया जाता है जो आपस में एक मीटिंग कर रहा होता है। तभी उनमें से एक बंदा कहता है, क्या तुम्हें सच में लगता है मिस्टी माउंटेन को हराना इतना आसान काम होगा? और इस बंदे का नाम बू जिंग यू होता है। और बू जिंग यू अपने बातों को कंटिन्यू करता हुआ कहता है, उनके पास सौ कमांडर्स दस मास्टर लेवल की वॉरियर है और उनके एट लॉर्ड मास्टर बा जो है वो तो टॉप टायर के बैटल स्पीड वॉरियर है, तो तुम उनको हराने की बात कैसे सोच सकते हो। तभी हमें वहाँ पे सीतू क्लान के हेड सीतू इंग जाओ को दिखाया जाता है और वो कहता है डेमोन माउंटेन में तीन महीने तक एक्सप्लोर करने के बाद मुझे ये मिला। और वो अपने पास से एक फ्लावर को निकलता है जो देख के बाकी दो एल्डर हैरानी के साथ कहता है ये तो मोलुओ फ्लावर है। और बू जिंगयू के साथ वाले वो एल्डर लियू फैमिली के ग्रैंड एल्डर होता है। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहाँ पर ही ख़त्म हो जाता है। प्लीज़ गाइस लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो कैसे लगा है।